ठीक है बाबा, जरा कुछ बोलिए।
राजीव जी ने
जी।
एक सवाल पूछा कि आखिर इतना बड़ा आंदोलन खड़ा कैसे हो गया, इसके लिए क्या-क्या प्रोग्राम लिए गए। ये अच्छा सवाल है और ये समाज के उन लोगों को जरूर समझना चाहिए जो मोबाइल के माध्यम से आंदोलन चलाते हैं। बात उन्नीस सौ तिरासी की है।
बाबा जरा रोकता हूँ, एक माइक को अपने थोड़ा सा और पास कर लें।
उन्नीस सौ तिरासी में उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में हिंदू जागरण मंच की ओर से एक हिंदू सम्मेलन किया गया था। उस सम्मेलन में हिंदू जागरण मंच के कार्यकर्ताओं ने श्री गुलजारी लाल जी नंदा को आमंत्रित किया था और वो पधारे। गुलजारी लाल नंदा को देश जानता है कि वो कांग्रेस के थे और दो बार देश के कार्यवाहक प्रधानमंत्री रह चुके थे। मुरादाबाद शहर के कांग्रेस के एक विधायक रहे, पांच बार विधायक रहे, उत्तर प्रदेश की सरकार में स्वास्थ्य मंत्री रहे श्री दाऊदयाल खन्ना। उनको भी हिंदू जागरण मंच उत्तर प्रदेश के लोगों ने निमंत्रित किया, वो भी मुजफ्फरनगर की इस हिंदू सम्मेलन में पधारे। ये घटना 6 मार्च उन्नीस सौ तिरासी की है। केवल मुजफ्फरनगर जिले का सम्मेलन था, सैकड़ों गांवों के हिंदू उस सम्मेलन में आए थे। सब लोगों के भाषण हो रहे थे। आपकी जानकारी के लिए कि उस मंच पर अशोक सिंघल नहीं थे। अशोक सिंघल को विश्व हिंदू परिषद में थोड़े दिन पहले ही भेजा गया था। दिल्ली के प्रांत प्रचारक से वो वहां गए थे। दाऊदयाल खन्ना को कहा गया, बाबूजी आप भी कुछ बोलिए। अगर मैं दाऊदयाल खन्ना जी आज चूंकि स्वर्गीय हैं, अगर मैं याद करूं उनके शब्दों को, तो उन्होंने कहा था, यार तुम्हें मेरी बात समझ में ना आएगी कुछ, तो भी रज्जू भैया मंच पर थे। रज्जू भैया ने कहा, नहीं नहीं बाबूजी, आप बुजुर्ग हैं, बोलिए। वो कागज पर घर से लिखकर लाए थे, छोटा सा दस बीस लाइन होंगी कि ओ हिंदुओं, अयोध्या मथुरा काशी को मुक्त कराओ। जो भी कुछ लैंग्वेज रही होगी, दो मिनट में बोलकर वो बैठ गए। तूफान मच गया, जयकार होने लगे। ये शुरुआत है। गुलजारीलाल नंदा नाराज भी हुए कि तुमने क्या किया ये। उनको समझाया गया, हमें मालूम नहीं था ये खन्ना जी क्या बोलेंगे। बात खत्म हो गई। अशोक सिंघल जी तब दाऊदयाल खन्ना जी के घर गए, उनको पूछा, बाबूजी आप क्या चाहते हैं? और खन्ना जी ने अशोक सिंघल जी को अपनी सारी मन की बात बताई। इसके बाद ये विचार हुआ कि जो खन्ना जी का विचार है वो साधु संतों को समझ में आना चाहिए। विश्व_हिन्दू_परिषद की उस समय की टीम ने आपस की चर्चा की होगी और सात अप्रैल आठ अप्रैल को दिल्ली के विज्ञान भवन में संतों का एक सम्मेलन बुलाया गया। इस सम्मेलन को पहली धर्म संसद ये शब्द प्रयोग हुआ। लगभग छह सौ साधु उसमें देश भर से आए थे। दाऊदयाल जी खन्ना को कहा गया, आप इन संतों के सामने अपनी बात ठीक से रखिए। दाऊदयाल जी खन्ना मुरादाबाद से आए, फिर उन्होंने अपनी बात रखी। संतों में भी उत्साह आया। सात और आठ अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी की विज्ञान भवन की धर्म संसद पूरी हो गई। तब ये बात आया कि अयोध्या के साधु क्या सोचते हैं। अशोक सिंघल अयोध्या गए। पचास साठ साधु एक छोटे से चबूतरे पर इकट्ठे बैठे। मैं उन साधु को अच्छी प्रकार जानता हूं जिन्होंने कहा, अशोक जी आप आ गए, राम जन्मभूमि के नाम पर लोग आते हैं, पैसा कमाते हैं और चले जाते हैं।
आज जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, इनके गुरुदेव अवैद्यनाथ जी गोरखपुर में रहते थे। कुछ लोगों ने कहा अवैद्यनाथ जी को इसमें जोड़ो, और अवैद्यनाथ जी को मिला गया। उनको एक समिति बनाई गई, राम जन्मभूमि मुक्ति यज्ञ समिति। अवैद्यनाथ जी उसके अध्यक्ष बने, दाऊदयाल खन्ना उसके महामंत्री बने, और कुछ लोग और उसमें साधु महात्मा और विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता लाए गए। क्या करें शुरुआत? तो राम जन्मभूमि पर उस समय ताले पड़े हुए थे। उस ढांचे के अंदर भगवान थे। ढांचे के दरवाजों पर जेल के लोहे के सीकचों के समान लोहे के दरवाजे डालकर ताले थे। तो विचार ये हुआ, पहले ताला खुलवाने की बात करो। कैसे करें? तो जनता को बताओ, ताला खोलो। तब कल्पना ये आई कि टाटा 407 जैसी चार पहिया गाड़ी के चेसिस पर लकड़ी का एक मंदिर बनाया जाए, उसमें राम जी की एक मूर्ति रखी जाए और दरवाजा लगाया जाए, ताला डाल दिया जाए, घुमाया जाए। इसको कहा गया राम जानकी रथ। और इसका पूजन बिहार के सीतामढ़ी में किया गया, जहां सीता जी का जन्म माना जाता है। वहां से यह रथ अयोध्या लाया गया। 7 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को अयोध्या में सरयू जी के तट पर दसियों हजार जनता इकट्ठी हुई। सरयू का जल हाथ में लेकर सबने संकल्प लिया, भगवान का जन्मस्थान मुक्त कराएंगे, मंदिर बनवाएंगे, ताले खुलवाएंगे। उस समय क्या संकल्प लिया वो आज हमारे पास लिखित में कहीं नहीं मिलता। 7 अक्टूबर के बाद ये रथ लखनऊ होते हुए दिल्ली की ओर लाने की प्लानिंग की गई। इतनी भीड़ चली कि रथ को धक्के से चलाना पड़ा, इंजन नहीं चला। 14 अक्टूबर को ये रथ लखनऊ आया, अपार भीड़ इकट्ठी हुई। जब पहली रात आई तो इसकी चिंता रक्षा कौन करेगा, चार सिपाही क्या करेंगे? तो वहां एक साधु ने कहा, ये नौजवान है ना बजरंगी, इसमें से बजरंग दल खड़ा हो गया, पट्टे बनकर आ गए। दो चार छह घंटे में जितने नौजवान थे गले में डाल दिए गए, लाठियां आ गईं, दस बीस पचास लाठियां दे दी गईं और बजरंग दल यहां से शुरू हो गया। और इस प्रकार ये रथ 14 अक्टूबर को दिल्ली लखनऊ आया। हजरत महल पार्क में बड़ी भारी सभा हुई, उसके फोटो उपलब्ध हैं।
वो रथ चलते चलते जब दिल्ली के निकट पहुंचा तो 30 अक्टूबर को इंदिरा जी की हत्या हो गई। राष्ट्रीय शोक हुआ। यहां भी साधुओं ने विचार किया हम भी शोक मनाएंगे, इसलिए रथ यात्रा दिल्ली में प्रवेश नहीं की गई। एक साल का गैप दिया गया। 1985 की अक्टूबर में एक की बजाय छह रथ तैयार किए गए, जनता का आकर्षण देखकर, और ये छह रथों को थोड़े थोड़े एरिए बांट दिए गए सारे उत्तर प्रदेश में। जन्मभूमि का ताला खोलो, यही एक नारा था। कोई किताब उपलब्ध नहीं थी तो वैसे ही कुछ लिख लिया गया था। मुख्यमंत्री थे वीर बहादुर सिंह उत्तर प्रदेश में। अवेद्यनाथ जी और उत्तर प्रदेश पुलिस के भारत सरकार, भारतवर्ष के पहले डीजीपी, उत्तर प्रदेश के पहले डीजीपी श्रीश चंद्र दीक्षित रिटायर होते ही विश्व हिंदू परिषद के आंदोलन से जुड़ गए। महंत अवेद्यनाथ जी, श्रीश चंद्र दीक्षित मुख्यमंत्री के पास गए कि किस कानून में ताला बंद है हम जानना चाहते हैं, हम अगर ताला तोड़ देंगे तो आप हमें किस कानून में बंद कराएंगे। मुख्यमंत्री चुप हो गए। ताला किसी को तोड़ना नहीं था। ये घटना अक्टूबर उन्नीस सौ पिचासी की है। छह रथ चल पड़े। जनवरी में उत्तर प्रदेश सरकार के सरकारी वकील ने ताला खोलने की एक एप्लीकेशन फैजाबाद की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में डाल दी। फैजाबाद के जिला न्यायाधीश थे के एम पांडे। बहत्तर घंटे में उन्होंने उसको डिसाइड कर दिया। पुलिस के एसएसपी थे सरदार करमवीर सिंह। करमवीर सिंह जी को कोर्ट में बुलाया गया था। मैजिस्ट्रेट ने पूछा था, डिस्ट्रिक्ट जज ने या सेशन जज, कि अगर हम ताला खुलवा दें तो आप लॉ एंड ऑर्डर संभाल लेंगे? सरदार करमवीर सिंह ने कहा था, हुजूर आप दीवारें भी हटवा दीजिए तो भी हम संभाल लेंगे। सायंकाल के समय एक घंटे में ताला खोल दो, और वो सायंकाल तक कोर्ट उठते उठते ताला तोड़ दिया गया। चाबी मिली नहीं, हथौड़े से ताला तोड़ दिया। इस प्रकार राम जन्मभूमि मुक्ति का पहला कदम सफलता के साथ पूरा हुआ। ताला खुलने का आदेश होने से सारे देश में, उत्तर प्रदेश में उत्साह छा गया। ये हिम्मत बन गई कि ये स्थान हम वापस ले सकते हैं।
अब क्या करना? तो अब ये बात आई कि मार्ग खुल गया, इस आंदोलन को आगे बढ़ाओ और हिंदुस्तान के हर गांव में ले जाओ। तो इसलिए जो मंदिर 20-25 साल बाद कभी बनेगा उसका ड्राइंग बनाओ। तो 25-30 साल बाद कब मंदिर बनना है किसी को मालूम नहीं था। उसका ड्राइंग बनवाया गया सोमनाथ मंदिर बनाने वाले परिवार से। वो आज भी जीवित हैं, चंद्रकांत भाई सोमपुरा, अहमदाबाद में रहते हैं। उनसे कहा गया है कि ऐसा ऐसा मंदिर बनाइए। वो आए, साइट सर्वे किया। आज जैसे बंधन कुछ भी नहीं थे, कहीं भी आ जा सकते थे। नापतोल हुई और तब उन्होंने तीन चार प्रकार के ड्राइंग बनाए। साधु संत तो ये जानते नहीं थे, बस एक ड्राइंग उन्हीं की इच्छा से स्वीकार हो गया, उसका लकड़ी का मॉडल बना। तब तक 1989 आ गया। जनवरी 1989 में कुंभ मेला होने वाला था इलाहाबाद में। सारे हिंदुस्तान के कार्यकर्ताओं को बुलाया गया और वो मॉडल जनता के सामने रखा गया और ये योजना बनी कि इस मंदिर को निर्माण करने के लिए देश के हर गांव से एक शिला का पूजन कराएंगे और पूजन करने वाले हर आदमी से सवा रुपए का दान मांगेंगे। देश के लगभग तीन लाख, वैसे तो तीन लाख पूरे नहीं है, कुछ दस पंद्रह हजार कम है, लेकिन तीन लाख गांव से शिलाओं का पूजन हुआ। वो इकट्ठी हुई, अपने अपने प्रांतों के केंद्र से आई और प्रांतों के केंद्र से होती हुई वो अयोध्या आ गई और सब अक्टूबर के एंड तक अयोध्या में इकट्ठी हो गई। ऐसा माना जाता है कि छह करोड़ लोगों ने अपना कंट्रीब्यूशन दिया, क्योंकि लगभग सवा आठ करोड़ रुपया इकट्ठा हुआ जो भारत सरकार के बैंकों में गया। और इस प्रकार ये ताला खोलने का आंदोलन हिंदुस्तान के तीन लाख गांव में अपने आप पहुंच गया 1989 में। मैं एक और स्मरण करता हूं, उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे नारायण दत्त तिवारी। तिवारी जी चुनाव के संदर्भ में कहीं राजस्थान गए थे।
दिल्ली लौट रहे थे, उसी हवाई जहाज से अशोक जी भी लौट रहे थे। एयरपोर्ट पर मिल गए। तिवारी जी कहने लगे, अशोक तुमने आंदोलन ऐसा पहुंचा दिया, हम वहां गए थे, वहां भी हमसे यही पूछ रहे हैं मंदिर कब बनवाओगे। ये नारायण दत्त तिवारी जी ने अशोक जी को बताया था। आप सबकी जानकारी के लिए नैनीताल के लोग नारायण दत्त तिवारी की पत्नी के घर जाकर उनसे भी शिला पूजन कराकर लाए थे। आंदोलन तीन लाख गांव में इस प्रकार प्रवेश कर गया। ताला खोलने के बाद बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी बनी सैयद साहबुद्दीन जी के नेतृत्व में। पहले कुछ नहीं था। उन्होंने ताला खोलने का विरोध किया और कहा कि हम अयोध्या की ओर पैदल मार्च करेंगे। इसको कहा गया लॉन्ग मार्च, मिनी मार्च। और उन्होंने पंद्रह अगस्त का बहिष्कार करने की घोषणा की। इसका व्यापक प्रतिक्रिया देश में हुई और उन्होंने बहिष्कार विड्रॉ किया। उत्तर प्रदेश के तमाम विश्व हिंदू परिषद और संघ के कार्यकर्ता एकत्र आए। लॉन्ग मार्च, मिनी मार्च का क्या करना, हम भी अनुभव नहीं करते थे कि क्या होगा। ये तय हुआ एक भी जा नहीं सकता, ऐसा वातावरण बनाएंगे कि मार दिए जाओगे, वातावरण बनाएंगे। मैं एक, मैं उस बैठक का।